हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सब लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। अगर आपने पहली बार विजिट किया जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। फ्री Stock Market Classes इस चैनल को भी चाहो तो फॉलो कर सकते हो, सब्सक्राइब कर सकते हो। यहाँ पर भी बेल आइकन को हिट करके ऑल जरूर सिलेक्ट करके रख लेना। इस चैनल का लिंक आपको आई बटन पे नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। सो चलिए दोस्तों, फिलहाल तो अब इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सो ठीक है दोस्तों, अभी हम लोग आ चुके हैं बिल्कुल हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर। एंड दोस्तों यहाँ पे हम लोग बात करने वाले हैं केवल और केवल एक ही शेयर के बारे में, जो कि आज के दिन काफ़ी हम लोग को चर्चे में रहते हुए देखने को यहाँ पे मिला है। सो वो कंपनी कौन सी है? तो दोस्तों वो कंपनी है KPIT। यस दोस्तों, KPIT की अगर हम लोग बात करें, KPIT मतलब KPIT technology की अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो आज के दिन सात परसेंट अच्छी तरीके से गिरावट इस स्टॉक में हम लोग को होती हुई देखने को मिली है। वैसे तो देखा गया तो गिरावट तो हर किसी स्टॉक में होती है, एंड खास करके जो स्टॉक पिछले पाँच दिनों में मतलब नेट आठ परसेंट भागा है, महीने भर में तीस परसेंट भागा है, छः महीने में साठ परसेंट भागा है, साल भर में एक सौ बीस परसेंट यहाँ पे भागा है, पाँच पाँच साल में बारह सौ से तेरह सौ परसेंट के रिटर्न्स यहाँ पे है। मतलब क्या है बताने का कि जब इतनी अच्छी तेज़ी आ जाती है तो उसके सामने फिर सात आठ परसेंट की गिरावट, ये एक नॉर्मल बात यहाँ पे मानी जाती है, क्योंकि कंपनी भी मिड साइज़ की कंपनी है। बट दोस्तों मैं आपको यहाँ पे बताना चाहूँगा कि ये गिरावट नॉर्मल गिरावट नहीं है, नॉर्मल करेक्शन नहीं है, इसके पीछे एक बहुत बड़ा रीज़न भी है। ठीक है, जो रीज़न है दोस्तों वो सीधा सीधा मार्केट में यहाँ पे अवेलेबल है, ये कोई मैं अपने साइड से ये बात यहाँ पे नहीं कह रहा हूँ। सो KPIT Tech यहाँ पे गिरा क्यों? तो दोस्तों एक ब्रोकर है वो सामने यहाँ पे आ गया एंड KPIT Tech से रिलेटेड उनका जो टारगेट है वो उन्होंने यहाँ पे कम कर दिया एंड कहा है कि KPIT Tech बहुत नीचे जाएगा, लगभग लगभग चालीस परसेंट के आसपास CRASH हो सकता है। अभी आप बोलो कि सर क्या बात करें, वो चालीस परसेंट ये तो पुरानी खबर है ना, वो जेपी मॉर्गन ने बोला था जे कि KPIT Tech fifty percent यहाँ पे CRASH होगा करके। अरे नहीं नहीं, मैं इस रिपोर्ट की बात नहीं कर रहा हूँ, जेपी मॉर्गन के रिपोर्ट की यहाँ पे मैं बात नहीं कर रहा हूँ, मैं नए रिपोर्ट की यहाँ पे बात कर रहा हूँ जो कि कोटक लेके आया है। ठीक है, तो इनिशियल स्टेज पे आपको लगा होगा मैं जेपी मॉर्गन की बात कर रहा हूँ, नहीं, हाँ जेपी मॉर्गन ने भी कहा था कि ये लगभग लगभग चालीस पचास परसेंट CRASH हो सकता है करके, वैसा तो कुछ हुआ नहीं, बट अभी एक नया फ्रेश और प्लेयर आ गया, वो है कोटक। तो कोटक भाई साहब ने यहाँ पे बोल दिया है, आप देख सकते हो, बोला है कि KPIT Tech को सेल करके चलो करके, एंड उसका टारगेट प्राइस उन्होंने दिया है नाइन फोर्टी। सो ये मेजर रीज़न है दोस्तों जिसके चलते आज के दिन हम लोग को KPIT Tech गिरते हुए देखने को यहाँ पे मिला है। देखिए ये बात कोटक ने यहाँ पे कही है। ठीक है, अभी जैसे कि मैंने कहा कि हर एक ब्रोकर को कोई ना कोई मानता होगा, उनके रिपोर्ट्स को फॉलो करता होगा। ठीक है, अभी कोटक इससे रिलेटेड रीजंस भी यहाँ पे प्रोवाइड करते हैं, वो भी मैं आपको बताऊंगा कि ऐसा वो क्यों बोल रहे हैं करके कि 940 के आसपास यहाँ पे होना चाहिए, साल भर में 940 तक आ सकता है, ये उनका टारगेट उन्होंने देकर यहाँ पे रखा हुआ है। सबसे पहले तो हम लोग थोड़ा कैलकुलेट कर लेते हैं कौन सी चीज़, तो आप देख सकते हो अभी KPIT Tech आज के दिन ओपन हुआ, वही उसका हाई था।
One six two four. So one six two four में यहाँ पे लिख लेता हूँ वन सिक्स टू फोर और हटा देता हूँ कितना, नाइन फोर्टी जो टारगेट की बात कर रहे हैं नाइन फोर ज़ीरो, मतलब लगभग हम कह सकते हैं सिक्स एट्टी फोर पर शेयर यहाँ पे वो क्या हो सकता है, नीचे आ सकता है KPIT टेक, ऐसा अनुमान उन्होंने यहाँ पे लगाया। इसको अगर मैं परसेंटेज में कैलकुलेट कर लूँ तो डिवाइड बाय कितना था one six twenty four, one six twenty four तो कितना आता है, तो लगभग लगभग उनका अनुमान है कि 42% के आसपास KPIT tech crash हो सकता है करके। अगेन एंड अगेन रिपीट कर रहा हूँ, ये मैं नहीं कह रहा हूँ, ये किसका अनुमान है, कोटक का अनुमान है, जो कि उन्होंने टारगेट प्राइस दिया है नाइन फोर्टी रुपीज़ का। एंड इसी चीज़ के चलते अगर हम लोग यहाँ पे बात करें तो KPIT टेक आज हम लोग को अच्छा खासा गिरते हुए देखने को यहाँ पे मिल चुका है। सो अगर आप यहाँ पे पूछोगे कि भाई ये जो टारगेट उन्होंने दिया है क्या प्रॉब्लम क्या है इनको, ऐसा क्यों बोल रहे हैं, क्योंकि जेपी मॉर्गन ने भी अपना रीज़न सामने रखा था, तो कोई तो रीज़न यहाँ पे होगा। तो कोटक ने ज़्यादा कोई बात को फैलाया नहीं है, उन्होंने एक ही सिंपल बात यहाँ पे बोली है, कंपनी ख़राब नहीं है, ठीक है, बट यस जिस हिसाब से कंपनी का शेयर भागा है, ठीक है, वो देखा गया तो मतलब, अ, बात मतलब बोलते हैं ना हजम नहीं हो रही है, ठीक है। जिस प्रकार से मतलब बोलते हैं ना फंडामेंटल्स आपके बहुत ज़बरदस्त हो गए, ठीक है, कोई कंपनी ने कुछ अच्छी चीज़ें यहाँ पे की है तो उसके चलते स्टॉक भागा, समझ में आता है, बट यहाँ पे ऐसी कोई चीज़ देखने को यहाँ पे मिली नहीं है, ठीक है। The share have gain without any commensurate fundamental, तो इसी चीज़ के चलते उनका ये मानना है कि ये तेज़ी टिक नहीं पाएगी। एंड इसी चीज़ के चलते आने वाले समय में KPIT टेक का शेयर 42% गिरकर लगभग लगभग 940 तक, मतलब तीन डिजिट में यहाँ पे आ सकता है, ऐसा कोटक का यहाँ पे मानना है। सो ये चीज़ आज के दिन हम लोग को देखने को मिली एंड उसी के बाद का नज़ारा है कि KPIT टेक आज के दिन लगभग लगभग सौ पॉइंट सौ रुपया या फिर सात परसेंट से ज़्यादा हम लोग को गिरते हुए देखने को मिला एंड कोई कमबैक की गुंजाइश नहीं रही। शुरुआत ही गैप डाउन हुआ, उसके बाद लगातार बिकवाली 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 होते हुए देखने को यहाँ पे मिली। मतलब शुरुआत में जो कोटक के रिपोर्ट्स को ज़्यादा फॉलो करते होंगे उन्होंने डेफिनेटली यहाँ पे अपना माल शायद से यहाँ पे बेचा होगा एंड इसी चीज़ के चलते हम लोग को गिरावट और एक्सटेंड होते हुए देखने को यहाँ पे मिल चुकी है। बीच में हम कह सकते हैं कि 1500 के लेवल तक आया था, वहीं से सपोर्ट लिया, वापस जंप किया, वापस उसी लेवल पे जाते हुए देखने को यहाँ पे मिल रहा था। सो 1500 के लेवल को भी तोड़ा था, वन फोर नाइन्टी टू तक यहाँ पे आ चुका था, बट फाइनली जो क्लोजिंग यहाँ पे हुई है वो 1500 के ऊपर होते हुए देखने को यहाँ पे मिल चुकी है। एंड सिमिलर रिपोर्ट जैसे मैंने आप लोगों को बताया कि जेपी मॉर्गन ने भी यहाँ पे निकाली थी। कब निकाली थी? अप्रैल में निकाली थी, ठीक है। उन्होंने भी कहा था कि KPIT टेक का जो शेयर है वो उसका प्राइस उन्होंने कितना टारगेट दिया था, 520 रुपया दिया था कि इतना नीचे आएगा करके, कितना 520। और जैसे रिपोर्ट पब्लिश हुई थी ना उस दिन KPIT का शेयर 12% CRASH हुआ था, ठीक है। आज के दिन की गिरावट तो कुछ भी नहीं, 7% गिरा था, उस दिन 12% हम लोग को गिरते हुए देखने को यहाँ पे मिला था, ठीक है। तो वो पैनिक हम लोग को देखने को यहाँ पे जरूर मिला। बट अगर हम लोग यहाँ पे जेपी मॉर्गन की अगर रिपोर्ट की बात करें दोस्तों तो वो टोटली फेल होते हुए देखने को यहाँ पे मिल चुकी है, ठीक है। क्यों? क्योंकि अगर देखा गया जिस दिन ये रिपोर्ट यहाँ पे आई एंड अगर देखा गया जो CRASH यहाँ पे हुआ था स्टॉक, तो KPIT Tech लगभग लगभग मोटा मोटी आप ऊपर नीचे पकड़ लो 800 के आसपास था। कितना? 800 के आसपास। एंड आज के दिन की अगर हम लोग बात करें तो स्टॉक गिरावट पकड़कर भी 1500, मतलब वहाँ से ही डबल होते हुए देखने को यहाँ पे मिल चुका है। तो इतना तो हम कह सकते हैं जेपी मॉर्गन ने जो रिपोर्ट यहाँ पे पेश की थी, उनका जो लॉजिक था, उनका जो रीज़न था, वो तो हम लोग को कोई किसी हद तक सही जाते हुए देखने को यहाँ पे मिला नहीं, टोटल फेल होते हुए देखने को यहाँ पे मिल गए। इनफैक्ट अगर हम लोग कोटक की रिपोर्ट की बात करें तो उन्होंने कहा था 520 की टारगेट जेपी मॉर्गन ने एंड 800 के आसपास वो स्टॉक था, फिर भी कोटक की रिपोर्ट की बात माने तो वो 950 की बात यहाँ पे कर रहे हैं। मतलब स्टिल अगर गिर भी गया तो भी जेपी मॉर्गन के प्राइस के कई गुना वो हम लोग को ऊपर ही रहते हुए देखने को मिलने वाला है। हाँ, अभी अगर हम लोग बात करें भाई, जेपी मॉर्गन ने यहाँ पे 520 का टारगेट क्यों दिया था जो कि फेल ही हो गया, तो उसके पीछे उन्होंने दो बड़े कारण रीजंस यहाँ पे पेश किए थे। तो उसमें से पहला कारण था कि टाटा टेक का IPO, yes so Tata technology का आईपीओ आएगा, तो इसके चलते ऑप्शंस आपको बाजार में इक्विटी में अवेलेबल यहाँ पे रहेंगे, वैल्यूएशंस कंपेयर यहाँ पे हो जाते हैं, ठीक है। उस हिसाब से अगर देखा गया तो KPIT Tech का शेयर यहाँ पे नीचे आएगा, ये एक पॉइंट उन्होंने सामने रखा हुआ था। एंड सेकंड एक और रीज़न उन्होंने सामने रखा हुआ था एंड उसके पीछे का रीज़न है वर्टिकल्स। यस, मतलब जो बिजनेस KPIT Tech जिस बिजनेस में इन्वॉल्व है, देखा गया तो आपको पता है KPIT का जो मेजर बिजनेस है वो ऑटो सेगमेंट से रिलेटेड हम लोग को देखने को मिल जाता है, टेक्नोलॉजी से रिलेटेड, और ये एक ही वर्टिकल है उनके पास। अभी कुछ कुछ आईटी कंपनी आपने देखी होगी, ऑटो में भी काम करती है, हेल्थ केयर में भी काम करती है, बैंकिंग फाइनेंस में भी काम करती है, अलग-अलग सेगमेंट में काम करती है। बट KPIT Tech की अगर हम बात करें, केवल एक ही ऑटो सेगमेंट में काम करती है, एक ही वर्टिकल में काम करती है। एंड जेपी मॉर्गन ने यही डर बताया था कि एक लेवल पे जाके फिर ये स्टॉक स्टक हो जाएगा, उनके पास एक्सपांशन के लिए, ग्रोथ के लिए कोई स्कोप बचेगा ही नहीं, ठीक है। एंड यही रीज़न है कि उन्होंने कहा था कि भाई KPIT Tech 40-50% गिरेगा, 520 तक आएगा, बट ऐसा कुछ हुआ नहीं, इतना भी हम लोग यहाँ पे कह सकते हैं। KPIT Tech in fact high से हम लोग को डबल भी होते हुए देखने को मिला। हाँ, रिपोर्ट आई तब 12% गिरा था, बट उसके बाद हम देख सकते हैं वही से स्टॉक 1500, मतलब ये तो आज के दिन की बात हो रही है, वरना ओपनिंग की भी बात करें तो 1600, मतलब 800 का डबल 1600 ही होता है। जेपी मॉर्गन की रिपोर्ट के बाद ये डबल ही होते हुए देखने को यहाँ पे मिल चुका है। तो इससे हम लोगों को एक बात तो पता चलती है, जो मैं मल्टीपल टाइम आपको सिखाकर बोल चुका हूँ कि किसी की भी रिपोर्ट यहाँ पे आ जाए, ब्लाइंडली किसी के ऊपर भी भरोसा करना नहीं है। कुछ हद तक कई लोगों की रिपोर्ट सही जाते हैं, कुछ हद तक लोगों की रिपोर्ट गलत भी जाते हैं, ये चीज़ें चलती रहती है। तो इसलिए कभी भी ब्लाइंडली यहाँ पे किसी चीज़ को फॉलो यहाँ पे करना नहीं होता। हाँ, ज़रूर पढ़ना होता है कि वो ऐसा क्यों बोल रहे हैं करके, ठीक है। इवन दो अगर देखा गया तो उनके रीजंस कुछ हद तक वैलिड भी यहाँ पे थे, बट फिर भी स्टॉक में हम लोग को बाइंग ही देखने को मिली, कोई गिरावट ज़्यादा देखने को यहाँ पे नहीं मिली। एंड अभी कोटक की भी एंट्री यहाँ पे हो चुकी है, उनका ये मानना है कि यहाँ से स्टॉक साढ़े नौ सौ तक आ सकता है, मतलब forty two, forty two percent यहाँ पे हम लोग को गिरावट देखने को यहाँ पे मिल सकती है। देन अगर हम लोग यहाँ पे बात करें दोस्तों तो KPIT Tech के क्वार्टर टू के नंबर भी कैसे रहे, तो वो नंबर भी हम लोग को अच्छे देखने को यहाँ पे मिले थे। हाँ, ये तो अभी तक की बात है, ऐसा तो हम लोग यहाँ पे कह सकते हैं। अभी आगे क्या होगा वो एक देखने वाली बात यहाँ पे ज़रूर होगी। सो ज़रूर आपको क्या लगता है, आप अपनी राय भी कमेंट सेक्शन में यहाँ पे रख सकते हो कि जैसे जेपी मॉर्गन की रिपोर्ट हम लोग को फेल होते हुए देखने को मिली, क्या कोटक की रिपोर्ट भी यहाँ पे फेल होगी या नहीं होगी? तो आपको क्या लगता है, ज़रूर आप अपना राय कमेंट सेक्शन में यहाँ पे शेयर कर सकते हो। बाकी अगर देखा गया कंपनी फंडामेंटली वीक नहीं बोला है, सिर्फ एक ही चीज़ उन्होंने बोली है कि भागा है अच्छी बात है, बट जो ये सफ़र है मतलब 300-400 रुपये एक्स्ट्रा भागा है, उसके पीछे कोई वैलिड रीज़न उनको नज़र यहाँ पे नहीं आता है। एंड इसी चीज़ के चलते उन्होंने यही कहा है कि ये जो तेज़ी हम लोग को देखने को यहाँ पे मिली है वो ज़्यादा टिकेगी नहीं, वापस यहाँ पे नीचे आके हज़ार के नीचे आके 950 तक सेटल डाउन हो सकता है साल भर के अंदर अंदर। ये कोटक का यहाँ पे कहना है, मानना है। सो देख लेते हैं आगे किसकी भविष्यवाणी सच होती है भी या नहीं, या फिर KPIT Tech यहाँ से भी और ऊपर जाता है, ये एक देखने वाली बात यहाँ पे ज़रूर होगी। सो आशा करता हूँ दोस्तों वीडियो हेल्पफुल लगा होगा, तो आप चाहो तो इसको लाइक एंड शेयर भी यहाँ पे कर सकते हो। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video, तब तक के लिए बाय बाय।